जय श्री राम मित्रों, स्वागत है आपका Adarsh Dharam सनातन_धर्म यूट्यूब चैनल के प्रश्नावली कार्यक्रम में। आज का प्रश्न लिया है श्रीमान उदय शंकर जी का। इनका प्रश्न है कि राजा जनक त्रेता में हुए थे, शुकदेव जी कृष्ण अवतार द्वापर में हुए थे, तो गुरु शिष्य कब हुए? भैया, ये प्रश्न आपने हमारे किसी वीडियो के आधार पर नहीं पूछा है, बल्कि स्वयं अपने आप किसी और रेफरेंस से पूछ रहे हो। फिर भी मैं आपके प्रश्न का उत्तर दे रहा हूं। शुकदेव जी महर्षि व्यास के पुत्र भी हुए हैं और एक शुकदेव जी त्रेता युग में भी हुए हैं। आप द्वापर वाले शुकदेव को त्रेता युग वाले शुकदेव से मिला रहे हो, जैसे आपका नाम उदय शंकर है। इसलिए जरूरी नहीं कि उदय शंकर नाम के कोई और लोग नहीं रहे थे या अब नहीं हैं या आगे नहीं होंगे। निमि वंश को जनक वंश भी कहा जाता है। त्रेता में माता सीता के पिता जिनको जनक कहा जाता है, उनका पूरा नाम सिरध्वज जनक था और जनक उनका एक उपनाम है, सरनेम है, जो उनके वंशज भाई के वंशज लगाते रहे। सिरध्वज के सीता माता के अतिरिक्त कोई संतान नहीं थी, किंतु उनके भाई कुशध्वज के चार पुत्रियां और sheelnidhi janak नाम का पुत्र था। इसके लिए आप हमारे वीडियो Ram ki bahan Bharat ki saari के ही कारण ते रही कुमारी में विस्तृत जानकारी पा सकते हैं। फिर उनके सभी वंशज जनक होते गए। द्वापर में जो मिथिला नरेश जनक का जिक्र आता है, जो भगवान श्री कृष्ण के बड़े भाई बलराम जी के परम मित्र थे, उनका पूरा नाम निमिष देव जनक था। उदाहरण के लिए भगवान परशुराम के छोटे भाई के पौत्र महर्षि उपमन्यु के पुत्र अवस्थी हुए। उनके नाम पर उनके नाम पर वंशज उनका सरनेम लगाते चले आ रहे हैं। मेरे दादाजी को भी लोग अवस्थी कहते थे, पिताजी को भी अवस्थी कहते हैं और मुझे भी। ज्यादातर लोग मेरा नाम जानते ही नहीं है, तो क्या आज के अवस्थी को उस समय के अवस्थी से जोड़कर बात करोगे? यही आपके प्रश्न का उत्तर है। वैसे आपकी समझ में आएगा इसमें संदेह है, क्योंकि आप तो भगवान के एक भक्त, कभी कबीर को भगवान से बढ़कर परम ब्रह्म परमात्मा से बड़ा बताने वाले, अपने को जबरदस्ती का संत बतलाने वाले, इंजीनियर रामपाल जी के शिष्य हो, इसलिए आपके लिए सनातन_धर्म तो आडंबर है। आपके प्रश्न का उत्तर देना मेरा धर्म है, वो कर रहा हूँ। मानो या ना मानो आपकी इच्छा। अस्तु, जय सिया राम।